Hello friends, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। त्योहारों की इस सीज़न में और 15 अगस्त के मौके पर हम आपके साथ शेयर करेंगे इस ट्राई कलर डेजर्ट की रेसिपी। ये कलरफुल डेजर्ट sirf 5 minute में Bina gas jalaye बहुत ही आसान तरीके से बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस डेजर्ट को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का पाउडर या फिर खोपरा खमण। इसी के साथ हमने ली है 80 ग्राम पीसी हुई चीनी। वैसे काफ़ी सारे व्यूवर्स हमसे सवाल करते हैं कि आप जो भी डेयरी प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं जैसे कि मिल्क पाउडर या फिर दूध वगैरह, वो कौन सी ब्रांड की होती है। तो मैं आपको बताती चलूँ कि हम हमेशा अमूल की ही डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं और इस डेज़र्ट को बनाने के लिए हमने यहाँ पर अमूल के लो फैट दूध का इस्तेमाल किया है। वैसे आप चाहें तो फुल क्रीम दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ हमने यहाँ पर लिया है डेयरी वाइटनर जो कि 100 ग्राम है। आप इसकी जगह पर 100 ग्राम लो फैट वाले स्वीट मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर जो 200 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट लिया है इसमें हम ऐड कर देंगे पिसी हुई चीनी। इसी के साथ ऐड कर देंगे डेयरी वाइटनर। आप यहाँ पर डेयरी वाइटनर की जगह मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सारे इंग्रेडिएंट को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें दूध ऐड करके इसका अच्छे से डो बना लेंगे। दूध हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पर फ्रीज का ठंडा दूध लिया है। आप इसकी जगह पर बॉईल किया हुआ दूध भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रहे कि जब हम इसमें बॉईल किया हुआ दूध ऐड करेंगे तो उसे हम रूम टेम्परेचर पर अच्छी तरह ठंडा करने के बाद ही ऐड करेंगे। इस डो को तैयार करने के लिए हमने यहाँ पर सिर्फ 6 से 7 टेबलस्पून दूध का ही इस्तेमाल किया है। और अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे half teaspoon rose water. आप यहाँ पर Rose water की जगह पर हाफ टी स्पून इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। Rose water या फिर इलायची पाउडर ऐड करने के बाद इसे 30 से 35 सेकेंड के लिए और गूंथ लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर डो तैयार कर लिया है। अब हम इसे 3 पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। तो हमने डो को 3 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिया है। हमने यहाँ पर जो डो लिया है उसको इस तरह से उंगली की मदद से प्रेस करते हुए थोड़ा फैला लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून ऑरेंज फ़ूड कलर और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक लेयर बना ली है और इसकी दूसरी लेयर को बनाने के लिए हम इस तरह से इसको उंगली की मदद से फैला देंगे और ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून ग्रीन फ़ूड कलर और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो हमने यहाँ पर हमारी मिठाई की तीनों लेयर बना ली है। तीसरी लेयर हमारी ऑलरेडी वाइट है, इसलिए हमें उसमें कोई फूड कलर ऐड नहीं करना होता। अब हाथों को तेल से ग्रीस कर लेंगे और जो हमारी मिठाई की नीचे वाली ग्रीन कलर की लेयर है उसको हल्के हाथों से प्रेस करते हुए थोड़ा स्प्रेड करेंगे। अच्छी तरह स्प्रेड करने के बाद इस तरह से हम इसकी किनारियों पे से इसको अच्छा सा शेप दे देंगे। इसकी नीचे की लेयर को अच्छी तरह शेप देने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे इसकी बीच वाली लेयर और इसे भी हल्के हाथों से प्रेस करेंगे और किनारियों से इसको भी शेप देते रहेंगे। तो इस तरह से हमने इसकी दो लेयर को अच्छे से सेट कर लिया है। इसी तरह अब हम इस पर इसकी तीसरी लेयर रखेंगे और हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे और किनारियों की तरफ से भी इसे शेप देते रहेंगे। अब इसकी किनारियों पे से इस तरह हम इसको चम्मच की मदद से प्रेस करते हुए इसे अच्छा सा शेप देंगे। तो खाने के लिए तैयार है हमारी तिरंगा बर्फ़ी। देखा आपने, हमने इसे कितने आसान तरीके से बनाया, वो भी sirf 5 minute में, bina mawe के, Bina condensed milk के और Bina gas jalaye. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। त्यौहार के सीज़न में आप इस मिठाई को अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।